जय हिंद everyone, very warm welcome to all of you. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Aakar_IAS के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। करंट अफेयर की अपनी शानदार सीरीज में लास्ट क्लास में हम लोगों ने साल भर के जो महत्वपूर्ण निधन थे, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको हम लोगों ने कवर किया था। और आज की क्लास में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं, that is important appointments, महत्वपूर्ण नियुक्तियां। दिसंबर 2022 से लेकर अभी तक की जितने भी इंपॉर्टेंट नियुक्तियां हुई हैं आज की क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं। बट एक पॉइंट आपको जो समझने वाली चीज है वो ये है कि यहां से टू द पॉइंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हमारे पास अपॉइंटमेंट्स भी बहुत ज्यादा है, अपॉइंटमेंट्स की लिस्ट एक लंबी चौड़ी है, तो आपको करना क्या है, इधर उधर की बातें हमें बिल्कुल नहीं करनी है, अदरवाइज दो क्लास में भी हम लोग अपॉइंटमेंट्स कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। अपॉइंटमेंट्स देखेंगे, उन फला व्यक्ति का, X Y, X Y Z व्यक्ति का किस पद पर नियुक्तियां हुई हैं, उनको याद करने की कोशिश करेंगे। और याद करने की टेंशन आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है, जगह जगह मैं कुछ जुगाड़ बताते हुए चलूंगा। साथ ही साथ अगर आप इस वीडियो को टू एक्स पे लगाकर एक बार और सुन लेंगे, पीडीएफ से एक बार रीड कर देंगे, तो आपका इतने में ही काम चल जाएगा। ध्यान रखिएगा, हमें यहाँ पे पीएचडी बिल्कुल भी नहीं करना है, पीएचडी एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद कर लेंगे। टू द पॉइंट बात करेंगे, फटाक से शुरू करते हैं अपॉइंटमेंट्स की क्लास को। बट आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं कि Aakar_IAS के ऑनलाइन और ऑफलाइन, अ, जो है मोड पर जो एडमिशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। दि-, इसके अलावा टेस्ट सीरीज भी MPPSC 2023 के लिए ऑल, ऑलरेडी ऑनगोइंग है। आज की क्लास में महत्वपूर्ण नियुक्तियां कवर करना है, तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग के सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अच्छा, सबको मेरे साथ रीड करते हुए चलना है, ध्यान रखिएगा। याद करने का, किसी भी चीज को लंबे टाइम तक मेमोराइज करने का सबसे बड़ा तरीका होता है पूरे फोकस के साथ, साथ फैक्ट को रिकॉल करना, क्योंकि आप जब किसी फैक्ट को पूरे फोकस के साथ बार-बार बोलते हैं, उसे रिकॉल करते हैं, तो वो फैक्ट शॉर्ट टर्म से लॉन्ग टर्म मेमोरी में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। यहाँ पे पहला अपॉइंटमेंट आपके सामने है वो वान थुआंग। एक बार फिर मेरे साथ बोलेंगे वो वान थुआंग, इन्हें वियतनाम के राष्ट्रपति के रूप में अपॉइंटमेंट किया गया। एक बार फिर मेरे साथ बोलेंगे वो वान थुआन, वियतनाम के राष्ट्रपति। ऐसे ध्यान रखिएगा, वो एक्स वाई जेड पर्सन है, वो, वो कहां गया भैया? वियतनाम। अरे एक बार फिर मेरे साथ बोलना है, वो कहां गया? वियतनाम। तो वो वान थुआंग वियतनाम के हाल ही में राष्ट्रपति अपॉइंट हुए हैं। अगला आता है बोला अहमद टिनुबू, और इन्हें नाइजीरिया के राष्ट्रपति के रूप में अपॉइंटमेंट, अ, की हुआ, हाल ही में इनकी नियुक्ति हुई है। एक बार फिर मेरे साथ बोलेंगे बोला अहमद टिनुबू। अरे चुपचाप नहीं बैठना है, बोला अहमद टिनुबू, और ये कहाँ के प्रेसिडेंट जो है इलेक्ट हुए हैं? नाइजीरिया के। ऐसे ध्यान रखिएगा, बोला मैंने बोला था कि नजर पर ध्यान रखना है, मैंने बोला था कि नजर पर ध्यान रखना है, तो बोला अहमद टिनुबू नाइजीरिया के राष्ट्रपति। बढ़ते हम लोग अगले अपॉइंटमेंट की तरफ, मिगुअल डियाज कैनेल। एक बार फिर से मिगुअल डियाज कैनेल। मुझे पता है थोड़ा सा ये जो है नाम अजीबोगरीब है, लेकिन आपकी सफलता भी तो छोटी नहीं है और बड़ी सफलता के लिए मेहनत भी जोरदार होनी चाहिए। मिगुअल डियाज कैनेल, और इन्हें अपॉइंटमेंट किया गया है क्यूबा के प्रेसिडेंट के तौर पर इलेक्ट हुए। तो ऐसे ध्यान रखिएगा, C for Canel, C for Cuba, अरे C for Canel, C for Cuba, ठीक है। चलिए अगला नाम यहाँ पे आता है ओलिवर डाउडेन। एक बार फिर मेरे साथ बोलेंगे ओलिवर डाउडेन, और इन्हें ब्रिटेन के उप प्रधानमंत्री, ध्यान रखिए deputy prime minister of Britain elect किया गया है। किसे? ओलिवर डाउडेन को। ब्रिटेन के राष्ट्रपति आप सभी को पता है इंडियन ओरिजिन के हैं ऋषि सुनक, जबकि यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, ओलिवर डाउडेन, जिन्हें ब्रिटेन के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के रूप में अपॉइंटमेंट किया गया। अगला नाम आता है रामचंद्र पौडेल। अरे एक बार फिर मेरे साथ बोलेगा रामचंद्र पौडेल, भगवान राजा राम की जय, बहुत बढ़िया। रामचंद्र पौडेल, इन्हें अपॉइंटमेंट की, इन्हें इलेक्ट किया गया है as a president of Nepal. ध्यान रखिएगा नेपाल के राष्ट्रपति रामचंद्र पौडेल है, किन की जगह पर? In place of Vidya Devi Bhandari, यानी इनके पहले जो नेपाल की प्रेसिडेंट थी विद्या देवी भंडारी, उनकी जगह अब जो है current president of Nepal Ramchandra Paudel. अगला लंबा चौड़ा नाम आता है शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी, इन्हें कतर के प्राइम मिनिस्टर के रूप में अपॉइंटमेंट किया गया। आप इतना ध्यान रखिएगा, अब्दुल रहमान अल थानी, इन्हें कतर का प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किया गया। आप कैसे याद रखेंगे? थानी, थानी से आता आ जाएगा भैया हमारा जुगाड़ थाली। अरे थानी से क्या जुगाड़ आया? थाली। और थाली में रोटी को कैसे खाते हैं? कतर के, कतर के। तो अब्दुल रहमान अल थानी को कहाँ का प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट किया गया? कतर का। अगला नाम आता है लूला दा सिल्वा, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है क्योंकि इन्हें ब्राजील का तीसरी बार प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया। तो ध्यान रखिएगा लूला दा सिल्वा ब्राजील के, ऐसे याद रखिएगा दा ब्राजील। क्या ध्यान रखना है आप सभी को? दा ब्राजील। अरे नाम के पहले जो इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है दा दी लगा देते हैं, दा सचिन तेंदुलकर, तो ऐसे ध्यान रखिएगा दा ब्राजील। दा से आ जाएगा लूला दा सिल्वा, ये ब्राजील के तीसरी बार जो है प्रेसिडेंट इलेक्ट किए गए। अगला नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, हाल ही में सितंबर अक्टूबर मंथ में इलेक्ट हुए हैं सरमन सनमुगरत्नम। सन, सरमन सनमुगरत्नम को सिंगापुर का नाइन्थ प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है, नौवां राष्ट्रपति। और हमारे लिए ये नाम थर्मन शनमुगरत्नम इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इंडियन ओरिजिन के सिंगापुर के प्रेसिडेंट है। तो एक बार फिर मेरे साथ बोलेंगे थर्मन शनमुगरत्नम, ये कौन है? सिंगापुर के नौवें राष्ट्रपति बने। और सिंगापुर के इतिहास में ये पहली बार नहीं हो रहा कि कोई इंडियन ओरिजिन का प्रेसिडेंट अपॉइंटमेंट हो। एक्चुअली में इस इंडियन ओरिजिन के Singapore president, third Singapore president है। अगला नाम यहाँ पे आता है डेनियल नोबा, और ये राष्ट्रपति बने हैं इक्वाडोर के। तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिएगा डेनियल नोबोआ, और ये कहाँ के अपॉइंटमेंट हुए हैं? इक्वाडोर के। तो ऐसे याद ध्यान रखिएगा, इक्वाडोर से आया हमारा डोर, डोर यानी दरवाजा, और आपको कोई कह रहा है दरवाजा खोलो तो आपने क्या कहा है? नो, नो से क्या जाएगा? नोबोआ। तो डेनियल नोबोआ कहाँ के राष्ट्रपति अपॉइंट हुए हैं? बहुत बढ़िया, इक्वाडोर के। चलिए अगला नाम यहाँ पे आता है हमारा सैंटियागो पेना, और सैंटियागो पेना पराग्वे के राष्ट्रपति बने हैं। सैंटियागो पेना पराग्वे के राष्ट्रपति बने और पराग्वे साउथ अमेरिकन कंट्री है। अगला आता है यहाँ पे रेसेप तैयब एर्दोगन, और आप सभी को पता है रेसेप तैयब एर्दोगन ये प्रेसिडेंट ऑफ तुर्की है। ध्यान रखिएगा, पहले केवल तुर्की कहा जाता था, अब इसे तुर्की कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा रेसेप एर्दोगन तुर्की के राष्ट्रपति बने। तो एक बार फिर मेरे साथ रिवाइज कर लीजिएगा। रामचंद्र पौडेल नेपाल के president in place of Vidya Devi Bhandari. Abdul Rahman Al Thani, Thani से आ जाएगा थाली, और थाली में जो रोटी होती है उसे कतर के खाते हैं, कतर प्रधानमंत्री। लूला ला, लूला दा सिल्वा, तो दा ब्राजील, तो ब्राजील के थर्ड टाइम प्रेसिडेंट बने हैं। थर्मन शनमुगरत्नम ये इंडियन ओरिजिन के नाइन्थ हैं और इंडियन ओरिजिन के थर्ड प्रेसिडेंट है, सिंगापुर राष्ट्रपति हैं। डेनियल नोबोआ, तो डेनियल नोबोआ कहाँ के? इक्वाडोर। कोई आपसे कह रहा है डोर यानी दरवाजा खोलो, आपने कहा नो, तो नोबोआ कहाँ के हैं? इक्वाडोर। सैंटियागो पेना कहाँ के हैं? पराग्वे के राष्ट्रपति। और रेसेप एर्दोगन कहाँ के हैं? तुर्की के राष्ट्रपति। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले अपॉइंटमेंट की तरफ। एडगर्स रिंकेविक्स, और ये बने हैं लातविया के पहले होमोसेक्सुअल प्रेसिडेंट। क्योंकि पहले हैं और ऊपर से होमोसेक्सुअल है, इसलिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा एडगर्स रिंकेविक्स ये कहाँ के पहले होमोसेक्सुअल प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए? लातविया। अब ऐसे ध्यान रखिएगा, लातविया यानी लात, लात यानी भैया लात पैर चलते हैं कि नहीं चलते हैं? किसी को लात से बजी तो उसने क्या लगा लिया? विक्स लगा लिया। अरे किसी को लात से बच गई तो उसने क्या लगाया? विक्स। एडगर्स रिंकेविक्स कहाँ के हैं? लातविया के पहले, लातवियाज फर्स्ट होमोसेक्सुअल प्रेसिडेंट। अगला नाम यहाँ पे आता है पेट्री ओरपो, और ये फिनलैंड के प्रधानमंत्री हैं। अब कैसे याद रखेंगे तो ध्यान रखो, यहाँ पे लिखा हुआ है पेटेरी ओरपो, तो पेट्री ओरपो से आ गया भैया पेटी, क्या आ गया पेटी, और फिनलैंड से आ गया भैया फिनॉल, क्या आ गया फिनॉल। तो ध्यान रखिएगा हमने फिनॉल को किस में रखा है? पेटी में। अरे फिनॉल को किस में रखा है? पेटी में। तो पेट्री ओरपो कहाँ के हैं? फिनलैंड के प्रधानमंत्री। अगला नाम आता है हुन मानेट, और हुन मानेट को कंबोडिया के प्रधानमंत्री बने। तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिए, बोलते हुए चलना है। अगर आप इस वीडियो को चुपचाप देखेंगे तो आपको वीडियो देखने का और टाइम जो है इन्वेस्ट करने का कोई भी अच्छा रिटर्न नहीं मिलेगा। आपको इस क्लास का पूरा फायदा तभी मिलेगा, सारे फैक्ट्स में लगभग 80 टू 90% फैक्ट आपको क्लास में तभी याद होंगे जब सारे फैक्ट्स को आप मेरे साथ रिकॉल करते हुए चलेंगे। तो हुन मानेट को कहाँ का? कंबोडिया का प्रधानमंत्री। अरे हुन मानेट को कहाँ का? कंबोडिया। ऐसे याद रखिएगा, कंबोडिया से आ गया हमारा कंबल, क्या आ गया? कंबल। और भैया जाड़े का मौसम आने वाला है, सर्दियां आने वाली है, और सबको सर्दी में सबको क्या चाहिए भैया? कंबल। तो आप अगर आप किसी से पूछोगे कंबल चाहिए तो सामने वाला क्या बोलेगा? हूं। तो ऐसे याद रखना है, हूं मैनेट। हूँ मैनेट कहाँ के हैं? कंबोडिया के प्रधानमंत्री। अगला आता है श्रेथा थावसिन, इंपॉर्टेंट नाम है श्रेथा थावसिन, और ये थाईलैंड के प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हुए हैं। कैसे याद रखेंगे? यहाँ पे देखिए श्रेथा थावसिन, श्रेथा में भी था है और इनके सरनेम में भी शुरू हो रहा था से, और था से क्या जाएगा हमारा? थाईलैंड। तो श्रेथा थावसिन कहाँ के प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हुए हैं? थाईलैंड के। बहुत बढ़िया। अच्छा, मेरे कमेंट एक क्वेश्चन का फटाक से कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। थाईलैंड की जो कैपिटल बैंकॉक है, Bangkok is situated on the bank of which river? किस नदी के किनारे बैंकॉक बसा हुआ है भैया? जल्दी से आंसर करें। अगला नाम आता है एमरसन मानांगवा, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति हैं। क्लियर होगी इतनी बातें? तो एक बार फिर मेरे साथ देखेंगे, एडगर्स रिंकवेक्स लातविया, किसी ने लात से दिया तो भैया हमने विक्स लगा लिया। Petteri Orpo, Petteri Orpo as is elected as the prime minister of Finland, Finland. ऐसे याद रखिएगा कि फिनाइल को हमने पेटी में लिखा है, पेटी में रखा है। हूँ मानेट कहाँ के हैं? कंबोडिया। किसी ने कंबल मांगा तो आपने क्या कहा? हूँ, तो हूँ मैनेट कहाँ के? कंबोडिया के प्रधानमंत्री इलेक्ट हुए हैं। श्वेता थावसिन थाईलैंड, यहाँ पे भी था, यहाँ पे भी था और थाईलैंड में भी था। एमरसन मनांगवा कहाँ के हैं? जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति हैं। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। मुनीश कपूर, मुनीश कपूर हुए हैं भारतीय रिजर्व बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। तो ध्यान रखिएगा मुनीश कपूर भारतीय रिजर्व बैंक के कार्यकारी निदेशक। कैसे याद रखना, ध्यान सुनेगा। मुनीश से आ जाएगा हमारा जुगाड़ मुनीम, क्या आ जाएगा भैया? मुनीम। और मुनीम कहाँ बैठते हैं भैया? बैंकों में हिसाब किताब रखने वाले को क्या कहा जाता था पहले? मुनीम कहा जाता था। मुनीम कहाँ बैठे हैं? आरबीआई में। तो मुनीश कपूर को आरबीआई का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है। वाइस एडमिरल तरुण सोबती और उन्हें vice chief of naval staff बनाया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। नौसेना स्टाफ का उप प्रमुख किसे बनाया गया है? तरुण सोबती। एक बार फिर मेरे साथ पूरे ध्यान से बोल दीजिए, पूरे फोकस के साथ, क्लास में याद हो जाएगा। नाम क्या ध्यान रखना है आपको? तरुण सोबती। अरे बोलो भैया, तरुण सोबती। तरुण सोबती को नौसेना का उप प्रमुख अपॉइंट किया गया है। डॉक्टर अजीत कुमार मोहंती को परमाणु ऊर्जा आयोग का अध्यक्ष, chairman of atomic energy commission किसे बनाया गया है? अजीत कुमार मोहंती। अब कैसे याद रखेंगे? अजीत से आ जाएगा जीत, क्या आ जाएगा? अजीत से आ जाएगा जीत। और जिसके पास एटॉमिक वेपन्स है, जिसके पास परमाणु हथियार है, वो क्या हो जाएगा? आज के युद्ध में जीत जाएगा। तो अजीत मोहंती को परमाणु ऊर्जा आयोग का अध्यक्ष बनाया गया। अगला नाम आता है हमारा Vivek Bhasin, Bhabha atomic research centre, यानी जिसे आप बी ए आर की बार कहते हैं, बी ए आर की भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का जो डायरेक्टर है वो विवेक भसीन जी को बनाया गया है। नीरा टंडन बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, इनका नाम एटलीस्ट आपको रखना ही है। नीरा टंडन जो कि इंडियन ओरिजिन की हैं, इन्हें यूएस प्रेसिडेंट का डोमेस्टिक पॉलिसी एडवाइजर बनाया गया है। तो यूएस की जो राष्ट्रपति हैं उनकी घरेलू नीति सलाहकार किसे बनाया गया है? नीरा टंडन जी को। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे आता है lieutenant general Shri, lieutenant general Raghu Srinivasan, और ये बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का महानिदेशक। आप सभी को पता है बी आर ओ इंडिया की एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, इसका काम है, नाम से पता चलता है सीमा सड़क संगठन, यानी भारतीय सीमा पर इंफ्रास्ट्रक्चर, स्पेशली रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना। तो lieutenant general Shri, lieutenant general Raghu Srinivasan को बीआरओ का महानिदेशक, ऐसे याद रखिएगा। यहाँ पे लिखा है रघु, रघु यानी श्री राम, और हमारे बॉर्डर को साक्षात किसने बचाकर सुरक्षित करके रखा हुआ है? श्री राम ने। तो ध्यान रखिएगा, सीमा पे कौन है? राम है, सीमा पे रघु है, तो रघु श्रीनिवासन को बीआरओ का डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया है। गोकुल सुब्रमण्यम को इंटेल इंडिया का अध्यक्ष बनाया गया है। तो ध्यान समझिएगा, ये जो इंटेल है यूएस बेस्ड कंपनी है और world's largest, largest semiconductor chip manufacturer है, जो आपके फोन में हर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में जो अर्धचालक चिप लगी होती है, सेमीकंडक्टर चिप, उसकी सबसे बड़ी निर्माता कंपनी, जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वो इंटेल, और इंटेल इंडिया का जो है अध्यक्ष बनाया गया है गोकुल सुब्रमण्यम का। ठीक है, चलिए उसके बाद आता है वनमाली अग्रवाल। वनमाली अग्रवाल को टाटा एडवांस सिस्टम का अध्यक्ष बनाया गया। तो ऐसे ध्यान रखिएगा, हमारे जो माली काका हैं, हमने माली काका को टाटा कहा, माली काका आए अपना काम किया और घर जा रहे थे, हमने टाटा किया। तो वनमाली अग्रवाल को टाटा एडवांस सिस्टम का अध्यक्ष बनाया गया था। अगला नाम है लिंडा या, याकारिनो, और लिंडा याकारिनो को सीईओ ऑफ एक्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी को पता है, पहले एक चिड़िया हुआ करती थी ट्विटर की, अब वो चिड़िया उड़ चुकी है। अब ट्विटर को नया नाम क्या दिया गया है? एक्स दिया गया है। और जो <clears throat> माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है एक्स, ट्विटर की जगह जो नया नाम आया है एक्स, एक्स के सीईओ कौन बने हैं? लिंडा याकारिनो। आप केवल इतना ध्यान रखिएगा, जैसे आपको नाम दिखेगा लिंडा तो तुरंत आना चाहिए सीईओ ऑफ एक्स। पहले इनकी जगह थे पराग अग्रवाल, आप सभी को पता है, और पराग अग्रवाल की जगह जो एक्स के न्यू सीईओ हैं वो है लिंडा। बढ़े आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए, यहाँ पे नाम दिया हुआ है अमित खरे। ध्यान रखिएगा, अमित खरे प्राइम मिनिस्टर के एडवाइजर थे, प्रधानमंत्री के सलाहकार थे, और इनके कार्यकाल को, टेन्योर को एक साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया, बढ़ा दिया गया। तो ध्यान रखना है आप सभी को, अमित खरे कौन है? ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार हैं, इनका कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया। ऐसे ध्यान रखिएगा, अमित खरे आज भी खड़े हैं भैया, अमित खरे आज भी खड़े हैं किसके साथ? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो प्राइम मिनिस्टर के एडवाइजर हैं अमित खरे। अगला आता है ऋतिक रोशन, और ऋतिक रोशन को एक लुब्रिकेंट कंपनी है, उस सब का इसका आपने नाम जरूर सुना होगा, बड़ी फेमस लुब्रिकेंट कंपनी है मोबिल, और मोबिल का ब्रांड एम्बेसडर ऋतिक रोशन को बनाया गया है। ठीक है, ऐसे ध्यान रखिएगा कि ऋतिक रोशन के पास भैया आज मोबाइल है, अरे सबके पास है कि नहीं है? सबके पास है, बिल्कुल है। तो ऋतिक रोशन के पास भी मोबाइल यानी मोबिल है, तो मोबिल जो लुब्रिकेंट कंपनी उसका ब्रांड एम्बेसडर। अगला पॉइंट आता है रजनीश कुमार, और ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आप सभी को पता है सबसे बड़ी जो पेमेंट गेटवे कंपनी है वो है मास्टर कार्ड। तो मास्टर कार्ड इंडिया का प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है रजनीश कुमार। एक बार फिर मेरे साथ बोल दीजिए, मास्टर कार्ड इंडिया का जो प्रेसिडेंट है वो रजनीश कुमार। अगला नाम आता है जनार्दन प्रसाद, और ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जनार्दन प्रसाद को director general of geological survey of India, जिसे आप शॉर्ट फॉर्म में जीएसआई कहते हैं। जीएसआई का फुल फॉर्म क्या है, एक बार फिर मेरे साथ बोलेंगे, G for geological, S for survey और I for India, यानी भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का अध्यक्ष बनाया गया। और इस संगठन का जो हेडक्वार्टर ध्यान रखिएगा कोलकाता में है। अरे एक बार फिर मेरे साथ बोलना होगा, जीएसआई का full form geological survey of India, headquarter कहाँ पे है, कोलकाता में। नाम से क्लियर है, भूवैज्ञानिक, यानी इस संगठन का काम है जमीन के भीतर की संरचनाओं का अध्ययन करना। और इसके हाल ही में प्रेसिडेंट कौन अपॉइंट किया गया है, जनार्दन प्रसाद। ऐसे याद रखिएगा, भू, भू यानी जमीन, और जमीन से ही हमें खाना मिलता है, जमीन से ही हमें जो खाना मिलता है, जो अनाज मिलता है, उससे हम भगवान के लिए प्रसाद बनाते हैं। तो जनार्दन प्रसाद को भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का महानिदेशक, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया है। बढ़ते हम लोग अगले, अगले पॉइंट की तरफ, राहुल नवीन। और आप सभी ने आए दिनों न्यूज एजेंसी में संगठन का नाम सुना होगा, ईडी। ईडी ने आज यहाँ पे रेड डाली, ईडी ने यहाँ पे छापा डाला। तो ध्यान रखिएगा, भारत में एक संगठन है, उसका नाम है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, हिंदी में इसे कहते हैं प्रवर्तन निदेशालय। और इसका काम है इकोनॉमिक जो अपराध होते हैं, इकोनॉमिक जो ऑफेंसेस होते हैं, उनके खिलाफ, अ, जो है, अ, कार्रवाई करना। आर्थिक अपराध के ऊपर नजर रखती है प्रवर्तन निदेशालय, और प्रवर्तन निदेशालय का डायरेक्टर इंचार्ज बनाया गया है हाल ही में राहुल नवीन को। अगला नाम आता है राजेश नाम्बियार, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार फिर मेरे साथ बोले राजेश नाम्बियार, और इन्हें नैसकॉम का अध्यक्ष बनाया गया है। अब आप कहेंगे सर ये नैसकॉम क्या है? नैसकॉम एक संगठन है, उस इसका फुल फॉर्म है N for national, A for association, S for software, S for services और सी ओ एम का मतलब है यहाँ पे company, national association software services company. ये ऐसी संस्थाओं का, ऐसी कंपनियों का एक संगठन है जो सॉफ्टवेयर सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो उनका संगठन है नैसकॉम और इसका अध्यक्ष बनाया गया है राजेश नाम्बियार को, और इसी संगठन का वाइस प्रेसिडेंट, उपाध्यक्ष बनाया गया है सिंधु गंगाधरन को। तो राहुल नवीन ईडी के डायरेक्टर इंचार्ज बने हैं, राजेश नाम्बियार नैसकॉम के अध्यक्ष, सिंधु गंगा, गंगा जो है धरन नैसकॉम की उपाध्यक्ष। अगला नाम आता है नीरज मित्तल, और डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन का सचिव बनाया गया। नीरज मित्तल आप चाहें तो इग्नोर कर सकते हैं, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला आता है रवनीत कौर, ध्यान रखिएगा ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, रवनीत कौर ये भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में सीसीआई कहते हैं, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की हेड बनाई गई हैं। ऐसे ध्यान रखिएगा। यहाँ पे देखिए लिखा भैया कौर, और एक कलयुग चल रहा है, अरे चल रहा है कि नहीं चल रहा? और आप सभी को पता होगा रोटी के एक निवाला के लिए, रोटी के एक कौर के लिए आजकल प्रतिस्पर्धा, काट मार प्रतिस्पर्धा चल रही है। तो रवनीत कौर को प्रतिस्पर्धा आयोग की प्रमुख बनाए गए।
अगला नाम आता है वुमलुनम लुनमंग वुलनम, इनको सचिव बनाया गया है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन का, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इग्नोर कर सकते हैं आप। एमी पोप, एमी पोप को संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी की पहली महिला निर्देशक, ध्यान से समझिएगा, जो भी अपॉइंटमेंट पहला पहला होता है और ऊपर से महिला, तो ध्यान रखिए जहां पे भी आपको महिला मिल जाए और पहला मिल जाए, ये दोनों ही हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और यहाँ पे सोने पे सुहागा है, एक तो ये महिला है और ऊपर से पहली है, इसलिए हमारे लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, नाम ध्यान पे रखिएगा एमी पोप। एक बार फिर मेरे साथ बोलिएगा एमी पोप, और इन्हें संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी की पहली महिला निदेशक बनाया गया है, first woman director of United Nation Migration Agency. बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। सानिया मिर्जा, आप सभी को पता है टेनिस के एक महान हस्ती हैं, इन्हें टेनिस स्पोर्ट नेटवर्क का एम्बेसडर बनाया गया है, तो ध्यान रखिएगा Sania Mirza tennis sport network का टेनिस एम्बेसडर। एमी पोप ध्यान रखना है संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी माइग्रेशन एजेंसी की जो है पहली महिला निर्देशक बनाया गया। बढ़ते हम लोग अगले अपॉइंटमेंट की तरफ। आर माधवन, अरे आप लोगों ने थ्री इडियट्स मूवी तो जरूर देखी होगी, आर माधवन जिनको फोटोग्राफर बनना था लेकिन अपने अब्बा के प्रेशर के कारण इन्होंने इंजीनियरिंग को चुन लिया था। तो आर माधवन को भारतीय फिल्म टेलीविजन संस्थान जिसे एफ I T S कहते हैं, पुणे में इसका हेडक्वार्टर है और इसका अध्यक्ष बनाया गया। तो ध्यान रखिएगा थोड़ा इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट हो जाता है आर माधवन, वही थ्री इडियट्स वाले। आर माधवन को भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान एफ I T H का अध्यक्ष बनाया गया, मुख्यालय पुणे में है। अगला पॉइंट बढ़ते हैं लक्ष्मी सिंह, और लक्ष्मी सिंह को उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर, मैंने पहले ही कहा है जहां पे महिला मिल जाए और पहला मिल जाए वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। उप-, यहाँ पे लक्ष्मी सिंह में भी दोनों चीजें हैं, ये पहली है उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर लक्ष्मी सिंह, याद हो जाएगा। बढ़ते हैं एसी चारणिया, और चीफ टेक्नोलॉजिस्ट बनाया गया है नासा का, चूंकि ये इंडियन ओरिजिन के हैं इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो एसी चारणिया को भैया नासा का चीफ जो है टेक्नोलॉजिस्ट अपॉइंट किया गया। ऐसे ध्यान रखिएगा नासा, और नासा में आप सभी को पता है भैया दुनिया की सबसे बड़ी स्पेस एजेंसी है यूएसए की, तो यहाँ पे भैया बहुत सारे एसी यूज किए जाएंगे, तो एसी चारणिया को नासा का चीफ टेक्नोलॉजिस्ट अपॉइंट किया गया है। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ, शांति कुमारी, और शांति कुमारी को तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव, first woman chief secretary, first woman chief secretary of Telangana. अब याद कैसे रखेंगे ध्यान समझिएगा, तेलंगाना से आ गया भैया तेल, क्या आ गया भैया तेल, तेल यानी हो गया हमारा जुगाड़ ऑयल, और जब भी हम ऑयल से चंपी करते हैं, ऑयल से हम जब भी चंपी करते हैं हमें क्या मिलती है शांति। इस जुगाड़ से याद रखिएगा कि शांति कुमारी को तेलंगाना की पहली first woman chief secretary of Telangana. ठीक है, चलिए अगले अपॉइंटमेंट की तरफ बढ़ते हैं। Pramila Malik, very very and very important, इन्हें उड़ीसा की पहली महिला speaker, first speaker of Odisha assembly किसे बनाया गया है? प्रमिला मलिक को। ठीक है, ऐसे याद रखिएगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है प्रमिला, प्रेमला यानी आ जाएगा हमारा प्रेम। अगर आप सबके साथ प्रेम से रहेंगे ना तो आप ऊंचाइयों की नई आसमान को छू लेंगे, उड़ने लगेंगे आप। तो ऐसे याद रखिएगा प्रमिला मलिक।
First woman speaker of Odisha. ठीक, चलिए अच्छा एक बार फटाक से रिवाइज कर लेते हैं यहाँ पे। शांति कुमारी को तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव, first woman chief secretary of Telangana. कैसे याद रखना है, मैंने आप सभी को जुगाड़ बताया। तेलंगाना यानी हो जाएगा तेल, और अगर आप तेल से चंपी करेंगे आपको मिल जाएगी शांति। एसी चारणिया को चीफ टेक्नोलॉजिस्ट बनाया गया NASA. NASA NASA is world's largest, world's biggest space agency, और नासा में बहुत सारे क्या है, एसी हैं। लक्ष्मी सिंह को उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर, आर माधवन को भारतीय फिल्म संस्थान, भारतीय फिल्म टेलीविजन संस्थान एफ I T H, जिसका हेडक्वार्टर पुणे में है, उसका अध्यक्ष अपॉइंट किया गया है। अगला नाम आता है यहाँ पे रजनीश कुमार, ये रिपीट हो चुका है, मैंने आप सभी को बताया। Master card India, master card दुनिया की सबसे बड़ी पेमेंट गेटवे है। जैसे भारत का एक पेमेंट गेटवे आप लोगों ने सुना होगा रुपए, जनरली भारत में जो अब एटीएम कार्ड इशू किए जाते हैं वो रुपए पे, पेमेंट गेटवे के होते हैं। तो रजनीश कुमार जो है मास्टर कार्ड इंडिया के जो है चेयरपर्सन अपॉइंट किए गए। अगला नाम आता है लोकेश सूजी को, इन्हें इंटरनेशनल ई स्पोर्ट फेडरेशन समिति के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय हैं। ध्यान समझिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है ई स्पोर्ट। अब सर ये ई स्पोर्ट का मतलब, ई का मतलब है इंटरनेट, और इंटरनेट के जरिए खेला जाने वाला जो स्पोर्ट है उसे ई स्पोर्ट का। अब आप कहेंगे सर पबजी भी ई स्पोर्ट के अंदर आएगा, बिल्कुल भैया, तो पबजी भी क्या है एक प्रकार का ई स्पोर्ट। अरे लूडो किंग भी क्या है ई स्पोर्ट। तो ध्यान रखिएगा इंटरनेशनल लेवल पर ई स्पोर्ट को रेगुलेट करने वाली जो संगठन है, जो समिति है, उसका जो है सदस्य चुना गया है लोकेश सूजी को। तो ऐसे याद रखिएगा। <clears throat> यहाँ पे देखिए क्या लिखा हो भैया, सूजी, और सूजन आ जाता है आंखों में जब, जब हम लंबे टाइम तक मोबाइल से क्या खेलते हैं गेम। तो लोकेश सूजी के कौन है, इंटरनेशनल ई स्पोर्ट फेडरेशन के सदस्य चुने वाले फर्स्ट इंडियन है। अगला नाम आता है जय वर्मा सिन्हा, और ये भी हमारे लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जय वर्मा सिन्हा ये रेलवे बोर्ड की पहली महिला मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष बनाई गई हैं। तो एक बार फिर ध्यान समझिएगा, जया वर्मा सिन्हा, जया वर्मा सिन्हा जो है रेलवे बोर्ड की पहली महिला मुख्य कार्यकारी अध्यक्ष हैं। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ, Parminder Chopra power finance corporation की पहली महिला अध्यक्ष, आप चाहें तो इग्नोर भी कर सकते हैं। स्मृति मंधाना आप सभी को पता है क्रिकेटर हैं Smriti Mandhana, Herbalife nutrition India का ब्रांड एम्बेसडर, आप इग्नोर कर सकते हैं। ये पॉइंट में काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रवीण, प्रवीण श्रीवास्तव, और प्रवीण श्रीवास्तव को सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में अपॉइंट किया गया। तो ध्यान रखिएगा, इसमें स्टार लगा दीजिएगा। वैसे भी आप जब कमीशन कवर करते हैं यूनिट टेन में आयोग के अंतर्गत, तो आप भारतीय केंद्रीय सतर्कता आयोग को भी कवर करते हैं, तो वहां पे आप लोगों ने कवर किया होगा, फिर भी यहाँ पे ध्यान समझ लीजिए। प्रवीण श्रीवास्तव जी को केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में अपॉइंट किया गया। कैसे याद रखेंगे, प्रवीण श्रीवास्तव, प्रवीण श्रीवास्तव से आ जाएगा वास्तव, क्या आ जाएगा वास्तव, और वास्तव में हमें सतर्क रहना चाहिए, हमें अलर्ट रहना चाहिए हर मामले में। तो प्रवीण श्रीवास्तव केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, कंफ्यूज ना हो, यहाँ पे लिखा हुआ है प्रवीण सूद, और प्रवीण सूद को सीबीआई का डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया है। प्रवीण श्रीवास्तव वास्तव में सतर्क रहना चाहिए, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं।
प्रवीण सूद सीबीआई के महानिदेशक हैं। अगला आता है हमारा पॉइंट अजय भटनागर। अजय भटनागर को स्पेशल डायरेक्टर ऑफ सीबीआई, तो इसे भी आप इग्नोर कर सकते हैं। दो नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रवीण श्रीवास्तव केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, प्रवीण सूद को सीबीआई के अध्यक्ष के रूप में। अगला यहाँ पे नाम आता है प्रकाश श्रीवास्तव। अब आप हो जाएंगे कंफ्यूज, सर अभी अभी आपने बताया प्रवीण श्रीवास्तव, प्रवीण श्रीवास्तव तो याद हो गया कि वास्तव में सतर्क रहना चाहिए, तो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त है प्रवीण श्रीवास्तव। यहाँ पे लिखा है प्रकाश श्रीवास्तव और ये नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल एनजीटी के जो है अध्यक्ष अपॉइंट किए गए। अब याद कैसे हो तो ध्यान रखिएगा, कंफ्यूजन ना हो। प्रकाश का संबंध पर्यावरण से, आप लोगों ने I hope पर्यावरण में जो पोल्यूशन वाला टॉपिक है उसमें एक लाइट पोल्यूशन पढ़ा होगा, प्रकाश प्रदूषण। तो प्रकाश का संबंध किससे है? पर्यावरण से। तो राष्ट्रीय हरित अधिकरण का जो अध्यक्ष है वो प्रकाश श्रीवास्तव को, प्रवीण श्रीवास्तव को वास्तव में सतर्क रहना चाहिए, केंद्रीय सतर्कता आयोग। प्रवीण सूद सीबीआई के डायरेक्टर जनरल। ठीक है, चलिए अगला आता है अंग सुमाली रस्तोगी। अंग सुमाली रस्तोगी को मॉन्ट्रियल कनाडा में जो अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन है उसके परिषद में भारत के प्रतिनिधि के रूप में अपॉइंट किया गया। आप चाहें तो इग्नोर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला नाम आता है डेनिस फ्रांसिस। और डेनिस फ्रांसिस त्रिनिदाद और टोबैगो जो छोटी सी आइलैंड कंट्री नेशन है, आइलैंड कंट्री है, उसका जो हेड है डेनिस फ्रांसिस, और उन्हें संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सेशन के अध्यक्ष के रूप में अपॉइंट किया गया। तो ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, नाम क्या है? डेनिस फ्रांसिस, कहाँ के? त्रिनिदाद और टोबैगो के, संयुक्त राष्ट्र महासागर सभा के अठहत्तरवें सेशन के अध्यक्ष अपॉइंट किए गए। अगला अपॉइंटमेंट आता है यहाँ पे नेमत शफीक, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये कोलंबिया विश्वविद्यालय की पहली महिला अध्यक्ष हैं। माधवेंद्र सिंह गुजरात मेरीटाइम क्लस्टर, इसको ध्यान रखिएगा। माधवेंद्र सिंह जो है गुजरात मेरीटाइम क्लस्टर के पहले सीईओ हैं, पहले हैं इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एक बार फिर मेरे साथ नाम बोलेंगे, माधवेंद्र सिंह कौन है? गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर के पहले सीईओ। ऐसे याद रखना है गुजरात, और गुजरात में ही क्या है भैया? द्वारिका है। द्वारिकाधीश माधव को कहते हैं, श्री कृष्ण को कैसे कहते हैं, तो ऐसा कनेक्शन बैठा लीजिएगा। माधवेंद्र सिंह गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर के पहले सीईओ हैं। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ, समिका रवि। समिका रवि को प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद के सदस्य के रूप में अपॉइंट किया गया है। इसके पहले मैंने आप लोगों को एक और अपॉइंटमेंट कवर कराया था, अमित खरे। अमित जो खरे थे, अमित खरे प्रधानमंत्री के एडवाइजर थे, अभी भी खड़े हैं, मैंने बताया था टेन्योर एक्सटेंड कर दिया गया था। समिका रवि प्रधानमंत्री की जो इकोनॉमिक जो एडवाइजरी काउंसिल है उसके सदस्य बनाए गए हैं, समिका रवि। अगला नाम आता है यहाँ पे सोनिया गोकाणी, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, एक बार फिर मेरे साथ नाम बोल दीजिए, सोनिया गोकाणी गुजरात की पहली महिला कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है। एक बार फिर मेरे साथ बोलना है, सोनिया गोकाणी, इन्हें गुजरात की पहली महिला कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश। तो नेमत शफीक आप इग्नोर कर सकते हैं, माधव यानी हो गया श्री कृष्ण द्वारकाधीश, और ये गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर की जो है पहले सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया है। नील मोहन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, यूट्यूब के सीईओ, आप सभी को पता है यूनिट नाइन में आपको जो है आईसीटी वाले टॉपिक के अंतर्गत आपको सोशल मीडिया साइट पढ़ने होते हैं। तो यूट्यूब क्या है, एक मीडिया शेयरिंग प्लेटफॉर्म है और इस यूट्यूब के सीईओ नील मोहन को बनाया गया है जो कि इंडियन ओरिजिन के हैं। बीवीआर सुब्रमण्यम नीति आयोग के सीईओ हैं, आप सभी को पता है। आयुष्मान खुराना, आयुष्मान खुराना को यूनिसेफ नेशनल एम्बेसडर बनाया गया। तो यूनिसेफ का जो भारतीय राजदूत है, राष्ट्रीय राजदूत, वो आयुष्मान खुराना को बनाया गया। फटाक से आप मुझे कमेंट करके बताएंगे यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। MPPSC में क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। गिरीश चंद्र मुर्मू आप सभी को पता है, he is fourteenth CAG of India, Bharat के चौदहवें जो है कैग हैं और इन्हें डब्ल्यू एच ओ और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन इन दोनों का ही एक्सटर्नल ऑडिटर बनाया गया है। एक बार फिर मेरे साथ बोलेंगे, गिरीश चंद्र मुर्मू भारत के कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हैं फोर्टीन्थ नंबर के, और इन्हें डब्ल्यू एच ओ का भी ऑडिटर बनाया गया है एक्सटर्नल, और I L O international labour organisation का भी। अगला नाम आता है यहाँ पे S S Dubey. S S Dubey Bharat के अट्ठाईसवें लेखा महानियंत्रक है। ध्यान रखिएगा, कैग, कैग एक संवैधानिक पद है, कॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि इसका जिक्र संविधान में 148 से 151 तक किया गया आर्टिकल। कैग के सहायक का, कैग के काम में असिस्ट करने के लिए, उसकी मदद करने के लिए एक सीजीए होते हैं। और ध्यान रखिएगा, इसका जिक्र तो कॉन्स्टिट्यूशन में किया गया है, सीजीए का जिक्र किसी कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी आर्टिकल में नहीं किया गया। यानी कैग तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल है, जबकि सीजीए एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है। तो इसमें ध्यान रखिएगा, अट्ठाईसवीं लेखा महानियंत्रक है एस एस दुबे और सीजीए का काम होता है कैग की काम में मदद करना। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, सालिजा धामी इंडियन एयरफोर्स में कमांडर कॉम्बैट यूनिट की पहली महिला अफसर है। एक बार फिर मेरे साथ बोले, सालिजा धामी ये इंडियन एयरफोर्स में कमांड कॉम्बैट यूनिट की पहली महिला अध्यक्ष है। अमित छत्री नासा की मून टू प्रोग्राम का प्रमुख है। अमित छत्री कौन है? नासा की मून टू मार्स प्रोग्राम का प्रमुख बनाया गया है। कैप्टन शिवा चौहान, और ये नाम आपके लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्यों? क्योंकि सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला सैनिक अधिकारी हैं कैप-, कैप्टन शिवा चौहान। तो यहाँ पे देखिए, कैप्टन शिवा से आ जाएगा सिया, शिवा से आ जाएगा सिया, शिवा से आ जाएगा शिवा चौहान, सिया से हो जाएगा हमारा सियाचिन। तो सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अफसर कौन है? शिवा चौहान। अगला नाम आता है रश्मि शुक्ला, जो सशस्त्र सीमा बल है, एसएसबी की डायरेक्टर जनरल बनाई गई है रश्मि शुक्ला को। अमित अग्रवाल भारतीय विशिष्ट प्रा-, पहचान प्राधिकरण, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। यूआईडीआई, वो संस्था जो आपके आधार कार्ड का काम देखती है, यूआईडीआई, उसका हाल ही में मुखिया बनाया गया है अमित अग्रवाल को। ध्यान रखिएगा, अमित अग्रवाल।
भारतीय विशेष प्राधिकरण के सीईओ हैं। रश्मि शुक्ला एसएसबी की महानिदेशक। कैप्टन शिवा चौहान, शिवा से आ जाएगा सिया, तो सियाचिन में तैनात रहने वाली पहली महिला सैनिक अधिकारी। अमित छत्री मून टू मार्स का प्रमुख है नासा के प्रोग्राम के। सालिजा धामी इंडियन एयरफोर्स में कॉम्बैक्ट यूनिट की पहली महिला अफसर हैं। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। Shreya Ghodawat she changes climate के लिए भारतीय राजदूत है। उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन एक बार रीड कर लीजिएगा। अजय सिंह हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि अजय सिंह को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का उपाध्यक्ष बनाया गया है, आईबीए का उपाध्यक्ष। ऐसे ध्यान रखिएगा कि मुक्केबाजी, मुक्केबाजी में हमें जय चाहिए, हमें विजय चाहिए, मुक्केबाजी में हमें जय चाहिए, विजय चाहिए, तो जय से आ जाएगा Ajay Singh. International boxing association IBA के उपाध्यक्ष। अजय बंगा बहुत इंपॉर्टेंट है, अजय बंगा भी इंडियन ओरिजिन के हैं, ब-, बहुत बड़ी इकोनॉमिस्ट हैं, विश्व बैंक के अध्यक्ष के रूप में अपॉइंट किया गया अजय बंगा विश्व बैंक के अध्यक्ष। और ये डेविड मालपास की जगह पर है। किसकी जगह पर? आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि इंडियन ओरिजिन के अपॉइंटमेंट है, तो आपसे पूछा जाएगा कि अजय बंगा जिन्हें हाल ही में वर्ल्ड बैंक प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है, इन, ये किसकी जगह को रिप्लेस किया है? तो डेविड मालपास को। अगला नाम आता है Dilma Vana Rousseff, in new development bank NDB की अध्यक्ष है डिल्मा वाना रूसेफ। एक बार फिर मेरे साथ बोलेंगे डिल्मा वाना रूसेफ। चूंकि हमारे पास अपॉइंटमेंट्स बहुत ज्यादा है इसलिए मैं ज्यादा एक्स्ट्रा पॉइंट पे नहीं जा रहा हूँ। हाँ, अगर एक्स्ट्रा पॉइंट पे भी डिस्कस करने लगेंगे, न्यू डेवलपमेंट की स्टैब्लिशमेंट कहाँ हुई, हेडक्वार्टर कहाँ पे हुए, ऐसे सारे पॉइंट्स को अगर हम खींच कर पढ़ाना शुरू कर देंगे तो बेटा 2 से 3-4 क्लास भी लगना शुरू हो जाएंगी। इसलिए टू द पॉइंट कवर करना है। डिल्मा वाना रूसेफ न्यू डेवलपमेंट की प्रमुख बनी है। रवि सिन्हा जो भारत की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है रॉ, रॉ रिसर्च एनालिसिस विंग के प्रमुख बनाए गए हैं रवि सिन्हा। तो एक बार फिर मेरे साथ बोलेंगे रवि सिन्हा, रा से रवि, रा से रॉ का प्रमुख, डिल्मा वाना रूसेफ न्यू डेवलपमेंट का प्रमुख, अजय बंगा वर्ल्ड बैंक के प्रमुख, अजय सिंह तो हमें जय चाहिए मुक्केबाजी में, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के उपाध्यक्ष हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। बस 2-3 और स्लाइड है, फिर हमारा अपॉइंटमेंट वाला जो टॉपिक हो जाएगा वो है पूरा। <clears throat> क्यों डेंगू, क्यों डेंगू में खाद्य और कृषि संगठन के महानिदेशक, आप सभी को पता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर 1945 में, रोम इटली में इसका मुख्यालय है। चूंकि इसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को हुई थी, इसलिए हर साल 16 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय कृषि संगठन की जो है स्थापना वर्ष या दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो क्यों डोंग्यू को खाद्य और कृषि संगठन की महानिदेशक, ऐसे याद रखिएगा। आजकल कृषि करना, जो एग्रीकल्चर जो है उसे करना लोग कम पसंद करते हैं। तो अगर आप बोलोगे भैया एग्रीकल्चर करोगे, कृषि करोगे, तो लोग कहते हैं क्यों करूंगा, इससे अच्छा मैं दूसरा काम कर लूंगा क्योंकि बिल्कुल भी बेनिफिट नहीं आ रहा। तो क्यों डोंग्यो, तो कृषि, क्यों से क्यों करूं कृषि, खाद्य एवं कृषि संगठन के महानिदेशक। अगला पॉइंट आता है यहाँ पे प्रीति अघलयालम, और इन तंजानिया की आईआईटी मद्रास कैंपस की पहली महिला निदेशक, बहुत इंपॉर्टेंट है। आईआईटी मद्रास ने अपना पहला ऑफशोर कैंपस तंजानिया में स्टैब्लिश करना शुरू करने जा रही है। तो तंजानिया में बन रहा है आईआईटी मद्रास की जो पहली महिला निदेशक होंगी वो प्रीति अघलियालम होंगी। अगला नाम है यहाँ पे हमारे सामने है मिशेल बुलॉक, और इन्हें first women governor of central bank, Australia की जो सेंट्रल बैंक है उसकी पहली महिला। आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, उतना भी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये नाम आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है, राकेश पॉल। क्यों? क्योंकि राकेश पॉल को हाल ही में twenty fifth director general of ICG यानी इंडियन कोस्ट गार्ड अपॉइंट किया गया। तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिएगा, राकेश पॉल को 25वां डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया इंडियन कोस्ट गार्ड। अच्छा, इसके पहले मैंने आप सभी को एक और नाम की जिक्र की थी, तरुण सोबती। तरुण सोबती को नेवल स्टाफ का उप प्रमुख बनाया गया था, जबकि राकेश पॉल जी को भारतीय तटरक्षा बल का 25वां महानिदेशक। अगला नाम आता है सुनीता अग्रवाल, देश की एकमात्र महिला मुख्य न्यायाधीश है। ध्यान रखिएगा, देश की वर्तमान में एकमात्र महिला मुख्य न्यायाधीश है सुनीता अग्रवाल, जो कि गुजरात उच्च न्यायालय की हैं। जेम्स फर्गूसन, जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल का अध्यक्ष, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हम आईपीसीसी कहते हैं, intergovernmental panel on climate change. इसकी स्टैब्लिशमेंट 1988 में हुई थी, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। क्लाइमेट चेंज का जो साइंटिफिक स्टडी है उसके इंपैक्ट क्या होंगे, इन सब का काम आईपीसीसी देखती है और इसका हाल ही में जो अध्यक्ष है जेम्स फर्ग्यूसन को बनाया गया है। टीवी नरेंद्र सीईओ और प्रबंध निदेशक है टाटा स्टील के। ऐसे याद, याद रखिएगा कि हमारी टीवी में भी बनाने में स्टील का यूज किया जाता है, तो टाटा स्टील का जो मुखिया है टीवी नरेंद्र। रुचिरा कंबोज बहुत इंपॉर्टेंट है, permanent representative of India to United Nation General Assembly, संयुक्त राष्ट्र महासभा में भारत की स्थायी प्रतिनिधि हैं रुचिरा कंबोज, जिन्हें हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सामाजिक विकास आयोग की बासठवें सत्र का अध्यक्ष अपॉइंट किया गया है। प्रोफेसर गणेशन कन्ना, कन, कन्नाबीरम, इन्हें राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यार्पण परिषद के निदेशक के रूप में अपॉइंट किया होगा। आप लोगों ने इस संस्था का नाम जरूर सुना होगा, एन ए ए सी। एन का मतलब है नेशनल, ए का मतलब है असेसमेंट, ए का मतलब है एक्रेडिटेशन और सी का मतलब होता है काउंसिल। आप लोगों ने कॉलेजों में देखा होगा कि ये college A plus plus certified है, ये कॉलेज ए प्लस सर्टिफाइड है, ये बी प्लस प्लस सर्टिफाइड है। तो कॉलेज की गुणवत्ता को रेटिंग देने वाली जो संस्था है वो है एन ए ए सी और इसका निदेशक हाल ही में अपॉइंट किया गया है प्रोफेसर गणेश कन्नाबीरन को। वैभव तनेजा टेस्ला मोटर्स का जो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर अपॉइंट किया गया है, आप चाहें तो इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ये भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है सोनाली घोष, और सोनाली घोष को काजीरंगा नेशनल पार्क जो अपने वन हॉर्न राइनो के लिए काफी फेमस है उसकी पहली महिला निर्देशक। अब असम के जो नेशनल पार्क हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। असम के नेशनल पार्क की एक ट्रिक बना बता रहा हूं आप सभी को, वो है मॉन्क। क्या है भैया? मॉन्क Monk D one D two. अगर आप इस ट्रिक को याद रखेंगे तो असम के नेशनल पार्क आपको लंबे टाइम तक याद रहेंगे। Monk D one D two, मांग का मतलब है मानस, ओ का मतलब है ओरांग, एन का मतलब है नामेरी, के का मतलब है काजीरंगा, डी का मतलब होगा डिब्रूगढ़ से खोबा और डी टू का मतलब हो गया दिहांग पटकई। और एक लेटेस्ट जो नेशनल पार्क है रायमोना, वो भी कहाँ पे है? असम में। तो ध्यान रखिएगा काजीरंगा नेशनल पार्क में जो पहली महिला डायरेक्टर है वो है सोनाली घोष। बढ़ते हम लोग अगले पॉइंट की तरफ। राजकुमार राव, आप सभी को पता है फाइव स्टेट में लेजिस्लेटिव असेंबली का इलेक्शन होने जा रहा है, जिसमें हमारा मध्य प्रदेश भी है। तो लेजिस्लेटिव असेंबली इन पांच राज्यों की विधानसभा के चुनाव का जो ब्रांड एम्बेसडर या नेशनल आइकन जो बनाया गया है राजकुमार राव को, तो ध्यान रखिएगा न्यूटन इनकी मूवी आई थी। राजकुमार राव को विधानसभा चुनाव हेतु राष्ट्रीय आइकन। सचिन तेंदुलकर जो है ये इलेक्शन कमीशन के नेशनल आइकन है, ध्यान रखिएगा इन दोनों नाम में कंफ्यूज नहीं होना है। राजकुमार राव को फाइव लेजिस्लेटिव असेंबली के जो इलेक्शन हो गए हो रहे हैं उसके लिए जो है नेशनल आइकन बनाया गया है। ओवरऑल भारतीय निर्वाचन आयोग के जो आइकन है वो है सचिन तेंदुलकर। शाहरुख खान को जो अभी वर्ल्ड कप चल रहा है उसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। सचिन तेंदुलकर पुरुष जो अभी वर्ल्ड कप चल रहा है मेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 उसके ग्लोबल एम्बेसडर अपॉइंट किए गए। ठीक है, इस तरह आज की क्लास में हम लोगों ने एक साल के जितने भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं उसको बहुत ही कम टाइम में कवर किया। तो फटाक से मेरे साथ रिवाइज करिएगा। सचिन तेंदुलकर जो है ये इलेक्शन कमीशन के नेशनल आइकन भी हैं, साथ ही साथ जो ओडीआई वर्ल्ड कप चल रहा है उसके ग्लोबल एम्बेसडर हैं। ध्यान रखना, कंफ्यूज नहीं होना। शाहरुख खान एम्बेसडर हैं वर्ल्ड कप के ग्लोबल एम्बेसडर सचिन तेंदुलकर हैं। उसके पहले हम लोगों ने कवर किया है वैभव तनेजा, आपको छोड़ देना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये नाम जरूर ध्यान रखिएगा। सोनाली घोष काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला डायरेक्टर। उसके बाद हम लोगों ने जेम्स फर्गुसन को कवर किया, आईपीसीसी के अध्यक्ष हैं। रुचिरा कंबोज के बारे में ध्यान रखना है। यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट आ जाता है क्यू डोंग, ये खाद्य एवं कृषि संगठन के महानिदेशक हैं। Rakesh Paul Indian coast guard ICG के ट्वेंटी फिफ्थ डायरेक्टर जनरल हैं। इसके पहले अजय सिंह ध्यान रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी के उपाध्यक्ष हैं। डिल्मा वाना रूसेव न्यू डेवलपमेंट के अध्यक्ष हैं। रवि सिन्हा इंडियन जो इंटेलिजेंस एजेंसी है रॉ के प्रमुख बनाए गए। फिर हम लोगों ने कवर किया है यहाँ पे कैप्टन शिवा चौहान, जरूर अच्छे से ध्यान रखना है। कैप्टन शिवा, शिवा से आ जाएगा हमारा शिया, सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला सैनिक अधिकारी। नील मोहन यूट्यूब के सीईओ हैं। आयुष्मान खुराना को यूनिसेफ का नेशनल एम्बेसडर बनाया गया है। राजदूत गिरीश चंद्र मुर्मू भारत के फोर्टीन कैग हैं। डब्ल्यू एच ओ और I L O के एक्सटर्नल ऑडिटर भी अपॉइंट किया गया है। सीएजी के को असेस करने के लिए एक सीजीए पद होता है जो संविधान में जिसका जिक्र नहीं किया गया। एस एस दुबे भारत के अट्ठाईसवें सीजीए हैं।
उसके पहले हम लोगों ने कवर किया है सोनिया गोकाणी, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। समिका रवि ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद के सदस्य अपॉइंट किए गए हैं। Prakash Srivastava very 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 important appointments. Prakash Srivastava को नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल एनजीटी का अध्यक्ष बनाया गया है। यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया प्रवीण श्रीवास्तव वास्तव में सतर्क रहना चाहिए, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त प्रवीण सूद को सीबीआई का महानिदेशक अपॉइंट किया गया। प्रमिला मलिक उड़ीसा की पहली महिला स्पीकर है, अगर आप प्रेम से रहोगे तो आप उड़ने लगोगे। ओडिशा की पहली महिला स्पीकर। रजनीश कुमार मास्टरकार्ड इंडिया के chairperson. Lokesh Suji e sport federation में सदस्य के रूप में शामिल होने वाले पहले भारतीय हैं। मैंने आप सभी को बताया लंबे टाइम तक अगर आप इंटरनेट में स्पोर्ट एक्टिविटी करते हो तो आपकी आंखें सूज जाती हैं, तो ऐसे जुगाड़ से याद रखिएगा। जया वर्मा सिन्हा रेलवे बोर्ड की अध्यक्ष या कार्यकारी जो कार्यकारी अधिकारी है, चुने जाने वाली पहली महिला। आर माधवन भारतीय फिल्म टेलीविजन बोर्ड की अध्यक्ष हैं, ये भी मैंने आप सभी को कवर कराया। उसके बाद रवनीत कौर का नाम ध्यान रखना है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की प्रमुख। मैंने आप सभी को ट्रिक बताया कि कौर, एक एक निवाला के लिए, कौर के लिए आजकल बड़ी प्रतिस्पर्धा है, काटमार कंपटीशन है, तो रवनीत कौर भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की प्रमुख है। एमी पोप ध्यान रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी की पहली महिला निदेशक है। उसके पहले हम लोगों ने कवर किया राहुल नवीन, प्रवर्तन निदेशालय के प्रभारी निदेशक। राजेश नाम्बियार ध्यान रखिएगा, सिंधु गंगाधरन आप इग्नोर कर सकते हैं। Rajesh Nambiar National Association for Software and Service Companies के अध्यक्ष अपॉइंट किए गए। उसके पहले हम लोगों ने कवर किया रघु श्रीनिवासन, बीआरओ के अध्यक्ष। मैंने आप सभी को बताया रघु यानी राम, और हमारी सीमा की रक्षा साक्षात राम कर रहे हैं, तो रघु जो है सीमा, सीमा सड़क संगठन बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के महानिदेशक बने गए। लिंडा याकारिनो ये ट्विटर के सीईओ हैं, ट्विटर को अब नया नाम क्या है, एक्स है, और ये पराग अग्रवाल की जगह लिए। फिर हम लोगों ने कवर किया एड, एडगर्स रिंक, रिंकेविक्स, ये लातविया के पहले समलैंगिक राष्ट्रपति हैं। First Latvia first homosexual president. मैंने आप सभी को तरीका भी बताया, अगर आपको किसी ने लात जड़ दिया, पैर जड़ दिया, तो आप क्या लगाएंगे, विक्स लगाएंगे। पेट्री ओरफो फिनलैंड के हैं, तो पेटी पर फिनलैंड रखा है, फिनलैंड के प्रधानमंत्री हैं। फिर हम लोगों ने कवर किया हुन मैनेट, तो कंबोडिया के हैं हुन, हुन मैनेट। श्रेया थावसिन सेथा, तो मैंने बताया यहाँ पे भी था है, यहाँ पे भी था है, ऐसे याद रखिएगा थाईलैंड के प्रधानमंत्री। एमरसन मंगावा जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति अपॉइंट किए गए। थनरन शनमुगरत्नम सिंगापुर के हैं, इंडियन ओरिजिन के तीसरे और ओवरऑल नाइन्थ प्रेसिडेंट हैं। डेनियल नोबोआ राष्ट्रपति हैं इक्वाडोर के। अगर आपसे किसी ने डोर खोलने के लिए कहा तो आप क्या कहेंगे, नो। रेसेप तैयब आप सभी को पता है तुर्की के, सैंटियागो पेना पराग्वे के राष्ट्रपति हैं। वा थान थुआंग ये वियतनाम, तो ऐसे याद रखिएगा वो थान थुआंग वियतनाम के, वो कहाँ गया, वियतनाम गया। बोलो अहमद टिनुबू, तो बोलो बोला था कि नजर रखना, तो बोलो अहमद टिनुबू नाइजीरिया के राष्ट्रपति हैं। उसके अलावा डियास कैनेल क्यूबा के राष्ट्रपति, C for Cuba, C for Canel. Oliver Dowden ये ब्रिटेन के उप प्रधानमंत्री पद पर अपॉइंट किए गए। क्लियर होगी इतनी बातें। ये रहा हमारा अपॉइंटमेंट का एक साल के जितने भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है मैंने आपको क्विक कवर कराने की कोशिश की है, जिससे आपका ज़्यादा से ज़्यादा समय बचे। तो आपको करना क्या है, टू एक्स मोड पर लगाकर इस वीडियो को एक बार और सुन लेना है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो चर्चित महिलाएं हैं, जो एक साल के भीतर अलग-अलग क्षेत्र में जिन महिलाओं ने काफ़ी न्यूज़ बटोरा, चर्चित महिलाओं को कवर करना है। और धीरे से हम लोग बहुत जल्दी ही मध्य प्रदेश की जो करंट अफेयर है उसको कवर कर लेंगे। तो घबराइए बिल्कुल भी नहीं, रिवीजन आप जारी रखिए, करंट अफेयर की को शानदार ढंग से कवर कराने की जिम्मेदारी मेरी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसकी जो पीडीएफ की लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दी जाएगी। टेस्ट सीरीज Aakar IAS के प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन और ऑफलाइन पहले ही स्टार्ट हो चुकी है। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। तो रिवीजन जारी रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत। Thank you everyone.